Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। हम सभी आपके लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं कि आप सभी के एग्जाम्स बहुत अच्छे से जाएं, तो हम सभी के साथ बने रहिए ताकि आपके एग्जाम्स अच्छे जाते रहें और हमें बहुत ही अच्छी फीलिंग आएगी, बहुत अच्छा महसूस करेंगे हम, बहुत खुशी होगी जब आप सभी के एग्जाम बहुत अच्छे से होते हैं। तो चलिए आज इसी श्रृंखला में हम आगे बढ़ रहे हैं। हम आप आज जो हम कराने जा रहे हैं वो है आपकी कक्षा यानी कि आपकी क्लास class 12 के हिंदी कोर की पूरक हिंदी पूरक पुस्तिका vitan bhag 2 का पार्ट 3 अतीत के दबे पांव। तो ये जो पार्ट है इसमें अतीत के बारे में बताया गया है। सबसे पुरानी मिली सभ्यता कौन सी हमारी मिली के जो मिली है उसमें मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा की है। तो ये जो पार्ट है इसमें मोहनजोदाड़ो के बारे में बहुत डिटेल एक्सप्लेन में दिया गया है कि वहाँ पर क्या-क्या मिला है, क्या-क्या चीज़ें हैं और वहाँ खुदाई में कैसे कैसे इमारतें थी, स्नान घर थे, कुंड थे, सभी कुछ बहुत अच्छे से। कैसे ये सभ्यता अचानक खत्म हो गई आज तक किसी को समझ में नहीं आया। क्या ऐसा हुआ था कि एक बैक ये सभ्यता इतनी अच्छी डेवलप, मतलब बहुत ही प्लान्ड सिटी जिसको बोलते हैं, ऐसा बनाया गया और उसके बावजूद भी ये सर्वाइव नहीं कर पाई, एकदम से जो है खत्म हो गई। तो चलिए इसी मोहनजोदाड़ो के बारे में हम इस पार्ट में अच्छे से पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। आज भी शहर के किसी सुनसान रास्ते पर खड़े होकर बैलगाड़ी की रुनझुन की आवाजें सुनी जा सकती हैं। खंडर बने घरों की टूटी सीढ़ियां अब चाहे कहीं ना ले जाती हों, चाहे वे आकाश की ओर अधूरी रह गईं, लेकिन उन अधूरे पायदानों पर खड़े होकर यह अनुभव किया जा सकता है कि आप दुनिया की छत पर चढ़ गए हैं। वहां चढ़कर आप इतिहास को नहीं बल्कि उससे कहीं आगे देख रहे हैं। तो लेखक हमारे कहाँ हैं? उन खंडरों में हैं। आज भी अगर वहां खड़े हो जाएं तो कहते हैं कि रुनझुन बैलगाड़ियां जो गुजरती हैं उनकी आवाज़ों को हम सुन सकते हैं। वहाँ सीढ़ियाँ भले ख़त्म हो जाएं, टूट गई हैं, लेकिन हम वहाँ पर जाकर इतिहास के सबसे ऊपर चरम हिस्से पर खड़े होते हैं क्योंकि हम सबसे पुरानी सभ्यता को देख रहे होते हैं। मोहनजोदाड़ो में सबसे ऊंचा चबूतरा बौद्ध स्तूप है, मतलब सबसे ऊंचा देखा जाए तो क्या है, बौद्ध स्तूप। अब यह केवल मात्र एक टीला बनकर रह गया है। इस चबूतरे पर बौद्ध भिक्षुओं की कब्रें भी हैं। लेखक इसे नागर भारत का सबसे पुराना लैंडस्केप मानते हैं, यानी कि डेवलप सभ्यता यानी नगर सभ्यता को जो सबसे पहले डेवलप हुई उसका पुराना लैंडस्केप है। इसे देखकर रोमांचित होना स्वाभाविक है। यह स्तूप वाला चबूतरा शहर के एक खास हिस्से में स्थित है। इस हिस्से को पुरातत्व के विद्वान गढ़ कहते हैं। तो ये जो स्तूप बीच में है ना, बौद्ध स्तूप, तो ये बना बौद्ध स्तूप की तरह है। यहाँ पे बौद्धों की कब्रें भी मिली हैं, लेकिन अब ये सिर्फ टीला मात्र रह गया क्योंकि अब ये ज्यादा डेवलप नहीं रहा।
अब ये जो है इसको क्या मानते हैं, क्योंकि सबसे ऊंचा है, बीच में है, बहुत पुराना है, तो पुरातत्ववेत्ता इसको क्या बोलते हैं, गढ़ बोलते हैं, क्योंकि उस समय में ये सबसे ऊंचा था, यानी कि बहुत ही पूजनीय या अहम हिस्सा रहा होगा शहर का। ये गढ़ कभी ना कभी राजसत्ता या धर्म सत्ता के केंद्र में रहे होंगे, ऐसा भी माना जा सकता है। इन शहरों की खुदाई से यह स्पष्ट हो जाता है कि बाकी बड़ी इमारतें, सभा भवन, ज्ञानशाला सभी अतीत की चीजें कहीं जा सकती हैं, परंतु यह गढ़ उस अद्वितीय वास्तुकला कौशल से बाकी बचे नमूनों से है। वहां पे सभी कुछ मिला, सभागार मिला, आपका क्या कहते हैं, ज्ञानशालाएं मिली, सब कुछ, लेकिन ये बौद्ध स्तूप जो है ये बहुत ही अहम है। मोहनजोदाड़ो शहर की संरचना नगर नियोजन का अनूठा प्रमाण है। यानी नगर नियोजन यानी कि जिसको हम प्लान्ड सिटी कहते हैं, सिटी को डेवलप करी जाए तो बहुत ही प्लान से किया जाए कि भाई सीपेज सिस्टम कहाँ होगा, कहाँ पे आपका हॉस्पिटल होगा। जैसे अभी अगर हम प्लान करें तो सबसे पहले जो होता है वो घर, जो शहर का सीपेज की व्यवस्था होती है, क्योंकि वो अंडरग्राउंड होती है, उसको डेवलप किया जाता है। घरों को होता है, कहाँ पर आपके शॉपिंग मॉल्स होंगे, कहाँ शॉप्स होंगी, कहाँ पे स्कूल होगा, कहाँ पे अस्पताल होगा, कहाँ पुलिस स्टेशन होगा, सारी चीज़ों को प्लान करके सिटी को बसाया जाता है। तो अगर आप अभी देखेंगे तो भारत में चंडीगढ़ एक ऐसा शहर है जिसे प्लान करके बसाया गया है। उदाहरण है, यहाँ की सड़कें अधिकतर सीधी या फिर आड़ी हैं। आज के वास्तुकार इसे ग्रिड प्लान कहते हैं। आज के नगरों के सेक्टर कुछ इसी नियोजन से मेल खाते हैं। आधुनिक परिवेश के इन सेक्टरवादी नागरिकों में रहन सहन को लेकर नीरसता आ गई है। प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में खोया हुआ है, दुनियादारी के अपनत्व ने उसे विश्वास नहीं रहा है। तो आप अगर मोहनजोदाड़ो के को देखेंगे तो अगर उसको देखेंगे तो आजकल के जो आर्किटेक्ट हैं, जो डिजाइन करते हैं, उन्होंने बहुत हद तक मोहनजोदाड़ो की प्लानिंग को एक्सेप्ट किया है, बहुत ज्यादा तक, क्योंकि वहां का जो नियोजन है वो बहुत ही अलग तरीके से है। मोहनजोदाड़ो शहर में जो स्तूप मिला है उसके चबूतरे के गढ़ के पीछे उच्च वर्ग की स्थिति है। तो जो चबूतरा मिला है उसके बैक साइड में जो धनांग वर्ग या उच्च वर्ग या उच्च पद पे जो लोग रहते थे उन लोगों की बस्ती उस चबूतरे के पीछे की साइड में है। इस बस्ती के पीछे पांच किलोमीटर दूर सिंध नदी बहती है। तो अब इस जो चबूतरा है, चबूतरों के पीछे उच्च बस्ती है और उससे अगर पांच किलोमीटर और पीछे जाएंगे तो वहां पर सिंध नदी बह रही है। अगर इन उच्च वर्गीय बस्ती से दक्षिण की तरफ नजर दौड़ाएं तो दूर तक खंडर टूटे फूटे घर दिखाई पड़ते हैं। ये टूटे फूटे घर शायद कारीगरों के रहे होंगे। तो अब अगर हम क्या करेंगे, हम दक्षिण की तरफ, ये चबूतरा है, हम दक्षिण की तरफ अगर हाँ देखेंगे तो क्या होगा, वहां पर बहुत दूर तक टूटे फूटे घर दिख रहे हैं। तो ये कयास लगाया जा रहा है या अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये जो कारीगर होंगे या जो निम्न वर्ग के जो काम करते होंगे उन लोगों के घर रहे होंगे।
चूंकि निम्न वर्ग के घर इतनी मजबूत सामग्री से नहीं बने होते होंगे, शायद इसीलिए उनके अवशेष भी उनकी गवाही नहीं देते। अर्थात इस पूरे शहर में गरीब बस्ती कहाँ है उसके अवशेष भी नहीं मिलते। तो अब जो गरीब लोग रहते होंगे, बिल्कुल निम्न वर्ग के रहते होंगे, उन उन लोगों के अवशेष नहीं मिले हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है उन लोगों के घर ज्यादा मजबूत नहीं हुआ करते होंगे। जो अब इतनी थपेड़ों के बाद जो अब मजबूत घर थे वो बचे हैं अवशेष के रूप में, लेकिन उनके नामो निशान हमें कहीं पर भी नहीं मिलते हैं। टीले की दाईं तरफ एक लॉबी दिखाई दिखती है जिसके आगे एक महाकुंड है और इस गली को इस धरोहर के प्रबंधकों ने देव मार्ग कहा है। अब ये स्तूप था, स्तूप के पीछे हमारा क्या था, स्तूप के पीछे हमारा बना था उच्च वर्ग। हमने अगर दक्षिण की तरफ देखा, ठीक है, हमने दक्षिण की तरफ देखा तो वहां पर क्या था हमारा, वहां पर जो लोग थे, जो क्या कहते हैं कारीगर थे, उनकी बस्ती थी। अब दूसरी साइड हम देखेंगे तो एक लॉबी बनी हुई है, लॉबी में देखेंगे उसके आगे एक महाकुंड है। तो महाकुंड में जब हमने देखा तो ये लोग उसको मांगते, जो लॉबी को देव मार्ग मांगते। महाकुंड यानी कि कोई ऐसा बहुत ही अच्छा कार्य किया जाता होगा जो वहां पर सारी चीजें जिसे हम पूजा अर्चना का काम कहते हैं। यह महाकुंड 40 फुट लंबा और 25 फीट चौड़ा है। तो सोचिए कितना, 40 फुट लंबा और 25 फुट चौड़ा। यह उस सभ्यता में सामूहिक स्नान के किसी अनुष्ठान का प्रतीक माना जाता है। मतलब वहां कोई ऐसा अनुष्ठान होता होगा जहां पे लोग सामूहिक रूप से यानी कि पूरे ग्रुप में नहाते होंगे। इसकी गहराई 7 फुट है, तो अगर आप उसको डीप डेप्थ देखेंगे तो 7 फुट है। तथा उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियां उतरती हैं। उनके अंदर सीढ़ियां कहाँ, उत्तर और दक्षिण की तरफ रखी गई हैं। इस महाकुंड में तीन तरफ साधुओं के कक्ष बने हैं और उत्तर में एक पंक्ति में 8 स्नानघर हैं। तो अगर इस महाकुंड में देखें तो एक तरफ साधुओं के जो कक्ष, तीन तीन तरफ साधु के कक्ष बने, जैसे एक महाकुंड होता है तो तीन तरफ साधुओं के कक्ष हैं और इधर देखेंगे तो 8 स्नान घर बने हुए हैं साथ में। वो अब ये ये महाकुंड था, बहुत बड़ा था। अब उनसे निकलने के बाद भाई छोटे छोटे स्नान घर बनाए गए कि लोग उन कक्षों में जाकर नहा सकें। यह वास्तुकला का एक नमूना ही कहा जाएगा क्योंकि इन सभी स्नानागारों के मुंह एक दूसरे के सामने नहीं खुलते। यानी कि अब एक बंदा अगर नहा के निकलेगा तो दूसरे के सामने आ जाएगा, तो इसके मुंह कभी भी नहीं, एक का मुंह इधर है तो एक का मुंह ऐसे है, तो इस तरीके से एक दूसरे के, कोई भी एक दूसरे के स्नान घर एक दूसरे के सामने नहीं खुलते हैं। कुंड के तल में पक्की ईंटों का जमाव है ताकि कुंड का पानी रिस ना सके और अशुद्ध पानी कुंड में ना आ सके। तो पक्की ईंटें बनाई गई ताकि गंदा पानी कुंड में ना आए और कुंड का पानी निकलकर बाहर ना जाए। कुंड में पानी भरने के लिए पास ही एक कुआं है। कुंड से पानी बाहर निकालने के लिए नालियां बनी हुई हैं। तो उस कुंड कुंड का प्रबंधन देखिए आप, जैसे स्विमिंग पूल हम लोग देखते हैं आजकल के, कुंड मतलब हम देख लीजिए स्विमिंग पूल है, तो स्विमिंग पूल में पानी बाहर निकालने का भी एक प्रबंध होता है, उसके अंदर पानी डालने का भी एक तरीका होता है। तो ये सभी प्रबंध आप सोच लीजिए, हम स्विमिंग पूल अभी देख रहे हैं, मोहनजोदाड़ो के टाइम में ये सब प्रबंधन बहुत पहले अच्छे से किया जा चुका है।
अब क्या है, ये नालियां पक्की ईंटों की बनी हैं, जो पानी बाहर निकालने के लिए हैं वो पक्की ईंटों की बनी हुई हैं तथा ईंटों से ढकी हुई हैं ताकि उनमें गंदगी ना जाए, इसलिए ढकी हुई हैं। पुरातत्व वैज्ञानिकों का मानना है कि पानी निकासी का ऐसा सुव्यवस्थित बंदोबस्त इससे पहले इतिहास में दूसरा नहीं है। तो अब देखिए, नालियों का ढका होना ये बताता है कि ये सभ्यता बहुत ही स्वच्छता का ध्यान रखती थी कि पानी किस तरीके से गंदा ना हो और गंदे पानी जो है वो हमको दिखाई ना दे, उनसे उठने वाले कीट पतंगे जो जो भी होते हैं वो पूरी कॉलोनी में ना फैले। तो ये सारी चीजें भी ध्यान रखी गई हैं। महाकुंड के उत्तर पूर्व में एक बहुत बड़ी इमारत के खंडर बिखरे हुए हैं। इस इमारत के बीचों बीच एक खुला आंगन है। तो आप अगर देखेंगे दूसरे साइड में उत्तर पूर्व के टाइम में, इधर दक्षिण हो गया उत्तर, और कहाँ जाएंगे हम पूर्व, यानी कि साइड में। इधर तो सीधा रास्ता हमारा किधर गया था, जो लॉबी जा रही थी, और यहाँ महाकुंड पड़ा था। अब ये अगर हम जाएंगे तो ये हमारा क्या रहेगा, उत्तर पूर्व रहेगा। हम उत्तर पूर्व की तरह अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी इमारत के अवशेष मिले हैं। इस इमारत के बीचों बीच एक खुला आंगन है, इसके तीन तरफ बरामदे हैं। ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि इसके साथ कभी छोटे-छोटे कमरे भी, भी होंगे। तो अब उसमें क्या होगा, आंगन है, आंगन के किनारे ऐसे ऐसे करके बरामदा है और उसमें ऐसा लगाया जा रहा है, अवशेष बचे हैं तो ऐसा सोचा जा रहा है कि शायद उसमें कमरे भी बने होंगे। ये कमरे और बरामदे धार्मिक अनुष्ठानों में ज्ञानशालाओं का काम देते होंगे। तो जहां धार्मिक अनुष्ठान हो, लोगों को ज्ञान प्रदान किया जाता हो, ऐसी कोई इमारत रही होगी। इस दृष्टि से देखें तो इस इमारत को एक धार्मिक महाविद्यालय कहा जा सकता है। गढ़ से थोड़ा आगे कुछ छोटे टीलों पर बस्तियां हैं। इन बस्तियों को नीचा नगर कहकर पुकारा जाता है। अब अगर गढ़ से हम आगे, यानी कि वो जो बौद्ध स्तूप था, अगर उससे आगे हम देखें तो वहां पर थोड़े लोग, छोटी छोटी बस्तियां हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, नीचा नगर बोला जाता है। पूर्व में बसी बस्ती अमीरों की बस्ती है। आधुनिक युग में अमीरों की बस्ती पश्चिम में मानी जाती है, यानी कि बड़े बड़े घर, चौड़ी सड़कें, ज्यादा कुएं। तो यहाँ पर दूसरी तरफ क्या है, अमीरों की बस्ती है, जहां पर बहुत बड़े बड़े घर हैं, कुएं भी हैं, बस्ती काफी डेवलप बनी हुई है, तो इससे लगता है कि यहाँ पर अमीर लोग रहते होंगे। मोहनजोदाड़ो का से यह उल्टा है। मतलब क्या होता था पहले, क्या होता था कि, कि ज्यादातर जो सभ्यताएं मिली हैं उसमें बड़े लोगों का घर पश्चिम में हुआ करता था, ठीक है, ये पूरब माना, लेकिन इसमें क्या है, पूरब की तरफ अमीर लोगों की बस्ती को बनाया गया है। शहर के बीचों बीच एक 33 फुट चौड़ी लंबी सड़क है। कौन सी बस्ती, जो अमीरों की बस्ती है, उसके क्या है, 33 फुट लंबी, 33 फुट चौड़ी और लंबी सड़क है। अब देखिए 33 फुट चौड़ी और लंबी सड़क है। मोहनजोदाड़ो में बैलगाड़ी होने के प्रमाण मिले हैं। ये मिले कि वहां पर बैलगाड़ी हुआ करती थी। शायद इस सड़क पर दो बैलगाड़ियां एक साथ आसानी से आ जा सकती थी। मतलब सड़क इतनी चौड़ी थी कि अगर इधर से एक बैलगाड़ी जा रही है तो उधर से एक आ सकती थी, तो सड़क का चौड़ा होना जरूरी है, तो ये इतना चौड़ी सड़क बनाई गई है।
यह सड़क बाजार तक जाती है। इस सड़क के दोनों ओर घर बसे हुए हैं, परंतु इन घरों की पीठ सड़कों से सटी हुई है, कोई भी घर सड़क पर नहीं खुलता है। तो जो सड़क जा रही है इसके दोनों तरफ घर बने हैं, लेकिन घर जो हैं वो सड़क पर कभी नहीं खुलते, उनके मुंह नहीं है, उनकी पीठ यानी कि अपोजिट तरफ, यानी कि पीठ जो है वो सड़क की तरफ है और उनके मुंह दूसरी तरफ खुलते हैं। लेखक के अनुसार दिलचस्प संयोग है कि चंडीगढ़ में ठीक यही शैली 50 साल पहले लू काबुजिए ने इस्तेमाल करी थी। तो चंडीगढ़ के जो क्या कहते हैं आपके कंस्ट्रक्टर हैं, उनका नाम है लू काबुजिए, तो उन्होंने ये शैली को अपनाया था चंडीगढ़ को बसाने के लिए। मुख्य सड़क पहले सेक्टर में जाती है, फिर आप किसी के घर जा सकते हैं। तो जो मुख्य सड़क है वो पहले सेक्टर में टर्न करेगी, फिर आप किसी के घर में एंटर कर सकते हैं। शायद चंडीगढ़ के वास्तुकार ले कॉर्बूसियर ने यह सीख मोहनजोदाड़ो से ली हो। ऐसा भी अनुमान लगाया जा सकता है कि शहर के बीचों बीच लंबी सड़कें और दोनों तरफ समानांतर ढकी हुई नालियां हैं। बस्ती में ये नालियां इस रूप में हैं। प्रत्येक घर में एक स्नान घर भी है। घर के अंदर से मैले पानी की नालियां बाहर हौदी तक आती हैं और फिर बड़ी नालियों में आकर मिल जाती हैं। तो कितना अच्छा प्रबंध है। देखिए, घर के अंदर स्नान घर है, स्नान घर से निकलने वाली नालियां जो हैं वो हौदे में आके मिलती हैं, मतलब एक एक गड्ढों में मिलती हैं, और वो गड्ढे कहाँ मिलते हैं, वो बड़ी नालियों में मिलते हैं। और ये सभी नालियां पूर्ण रूप से ढकी हुई हैं, ये खुली नालियां नहीं हैं। कहीं कहीं ये खुली हो सकती हैं, परंतु अधिकतर वे ऊपर से ढकी हैं, कहीं कहीं खुली लेकिन पूरी तरीके से ढकी। इस प्रकार सहज ही ये अनुमान लगाया जा सकता है कि मोहनजोदाड़ो के नागरिक स्वास्थ्य के प्रति कितने सचेत थे। शहर के कुएं भी दूर से ही अपनी ओर प्रत्येक व्यक्ति का ध्यान खींचते हैं, मतलब इतने आकर्षक थे। ये कुएं पक्की पक्की ईंटों से बने हैं। पुरातत्व विद्वानों के अनुसार केवल मोहनजोदाड़ो में ही 700 के लगभग कुएं मिले हैं। तो अब देखिए, कुएं बने हैं और पूरी सभ्यता में 700 कुएं मिले। देखिए, या इस सभ्यता से सिंध नदी ज्यादा दूर नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि जो आपका वाटर लेवल है वो ज्यादा नीचे नहीं होगा। तो उसको प्राप्त करने के लिए इस पूरी सभ्यता में 700 कुओं का निर्माण किया गया ताकि यहाँ पर वाटर सप्लाई अच्छे से हो सके। इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि सिंधु घाटी की सभ्यता संसार में पहली ज्ञात संस्कृति है जो कुएं खोदकर भूजल तक पहुंचती है। तो विद्वानों का मानना है कि शायद ये पहली सभ्यता थी जिसने कुएं खोदकर पानी प्राप्त करने की विधि को अपनाया था। लेखक यह भी प्रश्न उठाते हैं कि नदी, कुएं, कुंड, स्नान घर और बेजोड़ पानी निकासी को क्या हम सिंधु घाटी की सभ्यता को जल संस्कृति कह सकते हैं? तो वहां पर आप देख रहे हैं, वहां नदी है, कुएं हैं, कुंड हैं, स्नान घर हैं, बेहतर जल प्रबंध है, तो क्या इस सभ्यता को हम जल संस्कृति नहीं कह सकते? क्यों? क्योंकि यहाँ पर भरपूर जल था। ये चीज, ये खंडरों को देखकर हमें पता चलता है।
मोहनजोदाड़ो की बड़ी बस्ती में घरों की दीवारें ऊंचे और मोटी हैं। तो जो उच्च, जो अमीर धनान लोग थे, उनके घरों की दीवारें ऊंची और मोटी बनी हैं। मोटी दीवारों में यह अर्थ लगाया जा सकता है कि यह दो मंजिला घर रहा होगा। कहने का मतलब पहले का मिल गया, अब हम लोगों को दिखा नहीं अवशेष में। तो मोटी दीवारें क्यों, यानी कि उसके ऊपर वेट ज्यादा दिया जा रहा है, तो हो सकता है इसमें सेकंड फर्स्ट फ्लोर भी, भाई ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर भी रहा होगा। इन घरों की एक खास बात यह है कि सामने की दीवार में केवल प्रवेश द्वार है, कोई खिड़की नहीं है। यानी कि घर के अंदर आने के लिए सिर्फ आपके पास एक दरवाजा है, इसके आसपास कोई खिड़की नहीं है, आप देख नहीं सकते हैं कि कौन आ रहा है, सिर्फ क्या है, आप अंदर आ सकते हैं। ऊपर की मंजिल में खिड़कियां हैं, बहुत आ, कुछ बड़े घर भी हैं और शायद इनमें कुछ लघु उद्योगों के कारखाने भी होंगे। यानी कि कुछ बड़े घर मिले हैं जहां पर कुछ कारखानों के होने की कुछ अवशेष मिले हैं। ये सभी छोटे बड़े घर एक लाइन में हैं, एक लाइन में बने हुए हैं। अधिकतर घर लगभग तीस गुना तीस फुट के हैं, यानी कि थर्टी बाय थर्टी फुट के घर बने हुए हैं। सोचिए कितने बड़े बड़े हैं। सभी घरों की वास्तुकला लगभग एक जैसी है, यानी उनको जो बनाने का तरीका है वो एक ही जैसा है। कोई घर छोटे हैं, कोई बड़े हैं, लेकिन बनाने का तरीका सबका एक ही है। एक बहुत बड़ा घर है जिसमें दो आंगन और बीस कमरे हैं। एक बहुत बड़ा घर मिला है। इस घर को मुखिया का घर कहा जा सकता है। हो सकता है वो उस बस्ती का मुखिया हो, इसलिए वो इतना बड़ा घर था। घरों में खुदाई से एक दाढ़ी वाले याजक नरेश और एक प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति मिली। तो जब खुदाई हो रही थी तो वहां एक नरेश, दाढ़ी वाले नरेश का और एक नर्तकी यानी कि नाच नाच करते हुए एक लड़की की जो है वो मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। नर्तकी की मूर्ति अब दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी है। तो जो मूर्ति प्राप्त हुई है वो कहाँ रखी है? दिल्ली के संग्रहालय में रखी हुई है। यहीं पर एक बड़ा घर भी है जिसे उपासना केंद्र भी समझा जाता है। साथ में एक घर मिला है जिसमें सोचा जाता है कि शायद कुछ प्रेयर वगैरह हुआ करती होगी। इसमें आमने सामने की दो चौड़ी सीढ़ियां ऊपर की मंजिल की ओर जाती हैं, यानी कि इधर इधर सीढ़ी है जो सीधे कहाँ जा रही है, ऊपर वाली मंजिल की तरफ जा रही है। ऊपर की मंजिल अब बिल्कुल ध्वस्त हो चुकी है, ऊपर की हमें कोई अवशेष नहीं मिली, बस सीढ़ियां जाती हुई दिख रही है, इसलिए कयास लगाया जा रहा है कि ऊपर मंजिल थी, वहां पर अब हमें कुछ भी नहीं मिलता है। नगर के पश्चिम में एक रंगरेज का कारखाना मिला है। रंगरेज मतलब कपड़ों को रंगने वाला, ऐसा एक कारखाना मिला है जिसे अब सैलानी बड़े चाव से देखते हैं। घरों के बाहर कुछ कुएं सामूहिक प्रयोग के लिए हैं, शायद ये कुएं कर्मचारियों और कारीगरों के लिए रहे होंगे। तो जो कारखाना मिला है, अब जो वहाँ लोग जाते हैं पर्यटक, उसको कारखाने को बहुत ध्यान से देखते हैं और इसी के बाहर कुछ कुएं मिले हैं, वो शायद जो लोग यहाँ काम करते होंगे उनके लिए ये कुएं खुदवाए गए होंगे।
बड़े घरों के कुछ छोटे कमरे हैं, इनसे अनुमान लगाया जा सकता है कि शहर की आबादी काफी रही होगी। तो जो वहां पर कमरे बहुत हैं, जो बड़े-बड़े घर हैं उनमें कमरे बहुत छोटे-छोटे से मिले हैं, तो इससे लगता है कि शायद यहाँ की आबादी बहुत रही हो, क्योंकि जितना डेवलप तरीका बता रहे हैं, बड़े लोग हैं, नीची बस्ती है, ऊंची बस्ती है, अमीर बस्ती है, तो शासक बस्ती है, तो तरीके इससे ये लगाया जा रहा है कि शायद यहाँ पर काफी संख्या में जनसंख्या रहती होगी। यह विचार भी हो सकता है कि ऊपर की मंजिल में मालिक और नीचे के घरों में नौकर चाकर रहते होंगे। कुछ घरों की सीढ़ियां नहीं हैं, शायद इन घरों में लकड़ी की सीढ़ियां रही हैं जो बाद में नष्ट हो गई। छोटे घरों की बस्ती में सकरी सीढ़ियां हैं, इन सीढ़ियों में के पायदान भी ऊंचे हैं, शायद ऐसा जगह की कमी को देखने के कारण होता होगा। तो क्या है ना, तो जो दो मंजिले के घर मिले हैं उनमें कुछ घरों में सीढ़ियां नहीं मिली, तो शायद वो कहा गया कि भाई यहाँ पे लकड़ी की रही होंगी जो नष्ट हो गई भाई समय के साथ में। भाई पत्थर तो नष्ट नहीं होता लेकिन लकड़ी तो नष्ट हो जाती है, तो शायद वो नहीं रही होगी। तो यहाँ पर कुछ घरों में क्या है ना, बहुत सकरी सकरी सीढ़ियां मिली हैं और पायदान यानी कि स्टेप्स जो है वो ऊंचे ऊंचे हैं, तो वो शायद इसलिए किया गया होगा कि लोगों के घरों में जगह कम है, इसलिए चौड़ी और जो है पतली सीढ़ियां नहीं बनाई गई होंगी, इसलिए ऐसा किया गया होगा, सोचा जाता है ये। लेखक ने अपनी यात्रा के समय जब यह ध्यान दिया कि खिड़कियों और दरवाजों पर छज्जों के निशान नहीं हैं, जब वो यात्रा कर रहे थे उन्होंने देखा कि छज्जे नहीं है। छज्जों का मतलब ये होता है जैसे खिड़की है, खिड़की के ऊपर थोड़ा सा शेड निकला होता है तो उसको बोलते हैं छज्जे। ना दरवाजों के ऊपर ऐसे छज्जे बने हैं और ना ही खिड़कियों के ऊपर बने। गर्म इलाकों में ऐसा होना आम बात होती है, यानी गर्म इलाकों में जो घर होते हैं उनमें छज्जे जरूर बने होते हैं। शायद उस समय इस इलाके में इतनी कड़ी धूप ना पड़ती हो, तो लेखक ने सोचा कि शायद जब ये सभ्यता डेवलप्ड थी तब उस समय ऐसा वेदर नहीं रहता होगा, इतनी कड़ी धूप नहीं होती होगी। यह तथ्य भी पूरी तरह से स्थापित हो चुका है <coughs> कि उस समय अच्छी खेती होती थी, यानी कि खेती अच्छी होती थी। यहाँ लोग खेतों की सिंचाई कुओं से करते थे, नहर के प्रमाण यहाँ नहीं मिलते, शायद लोग वर्षा के पानी पर अधिक निर्भर थे। तो जो खेती होती थी ये हमें प्रमाण अच्छे से मिले, वहां कुओं से होते क्योंकि वहां पे नहरों के कोई भी प्रमाण नहीं मिले हैं। बाद में वर्षा कम होने लगी और लोगों ने कुओं से अधिक पानी निकाला होगा। तो पूरी तरीके से ये किस पे, वर्षा के जल पे डिपेंड थे। धीरे धीरे वर्षा कम होने लगी तो अब क्या हुआ, पूरी तरह से लोग किस पे आ गए, कुओं पर निर्भर हो गए सिंचाई के लिए। इस प्रकार भूजल का स्तर काफी नीचे चला गया होगा। तो जब आप ज्यादा पानी लोगे तो जो वाटर लेवल होता है तो अर्थ का वो नीचे चला गया होगा। यह भी हो सकता है कि पानी के अभाव में सिंधु घाटी के वासी यहाँ से उजड़कर कहीं चले गए हों और सिंधु घाटी की समृद्ध सभ्यता इस प्रकार नष्ट हो गई हो। लेखक के इस अनुमान से इनकार नहीं किया जा सकता। तो लेखक ने कहा हो सकता है कि धीरे धीरे यहाँ जल संकट हो गया हो, लोगों को पानी की कमी हो गई हो, तो ये पूरी सभ्यता यहाँ छोड़कर कहीं और जाकर बस गई हो। तो ये इस संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता, हो सकता है ऐसा हुआ हो।
मोहनजोदाड़ो के घरों और गलियों को देखकर तो अपने राजस्थान का भी ख्याल हो जा सकता है, यानी कि वहां को हम देखेंगे तो वहां राजस्थान के घरों जैसा हमें एहसास होगा। राजस्थान और सिंध गुजरात की दृश्यावली एक सी है कि मतलब वहां पे हम जो घर हैं, जो चीज़ें हैं, आप आसपास का माहौल है, ये सभी हम देखेंगे तो राजस्थान और सिंध की लगभग एक जैसी लगती है। मोहनजोदाड़ो के घरों में टहलते हुए जैसलमेर के जैसलमेर के मुहाने पर बसे पीले पत्थरों के खूबसूरत गांव भी याद लेखक के जहन में ताज़ा हो आई है। इस खूबसूरत गांव में हर दम गर्मी का माहौल व्याप्त है और गांव में घर तो हैं परंतु घरों में लोग नहीं हैं। तो जब ये यहाँ पर टहल रहे थे लेखक हमारे मोहनजोदाड़ो में, उन्हें जैसलमेर की याद आ गई कि जैसलमेर में भी ऐसे, जैसलमेर में बस ये है कि वहाँ लोग रहते हैं और वो जिस जगह पर टहल रहे हैं वहाँ पर लोग नहीं रहते हैं। कहा जाता है कि कोई डेढ़ सौ साल पहले राजा के साथ तकरार को लेकर इस गांव के स्वाभिमानी नागरिक रातों रात अपना घर बार छोड़कर चले गए। तो ये भी कहा जाता है कि राजा से तकरार हो गई तो नागरिक क्या है, रातों रात इस पूरे शहर को छोड़कर चले गए थे। बाद में इन घरों के दरवाजे खिड़कियां लोग उठाकर ले गए। अब ये घर खंडर में परिवर्तित हो गए हैं। तो कहने का उनका तात्पर्य क्या है कि लोग रातों रात चले गए और बाद में यहाँ के खिड़की दरवाजे वो लोग निकाल के ले गए और अब ये घर खंडहर बन चुके हैं। परंतु ये घर ढहे नहीं है, मतलब इतने मजबूत बने थे कि इतने मौसम इतने सालों के बाद भी ये घर गिरे नहीं हैं। इन घरों की खिड़कियों, दरवाजों और दीवारों को देखकर ऐसा लगता है जैसे कल की ही बात है। मतलब इतना फ्रेश फील होता है कि जैसे ये अभी कल ही तो बने होंगे, ऐसा महसूस होता है। लोग चले गए लेकिन वक्त वहीं रह गया। खंडरों ने उसे वहां रोक लिया। जैसे सुबह गए लोग शाम को शायद वापस लौट आए। मोहनजोदाड़ो में मिली ठोस पहियों वाली बैलगाड़ी को देखकर लेखक को अपने गांव की बैलगाड़ी की याद आ गई, जिसमें पहले दुल्हन बैठकर ससुराल आया करती थी। बाद में इन गाड़ियों में आरे वाले पहिए और अब हवाई जहाज के उतरे हुए पहियों का प्रयोग होने लगा है। तो मोहनजोदाड़ो में बैलगाड़ी चलती थी, इस चीज़ के सबूत मिले हैं। जब उन उन्होंने ये चीज़ देखा कि यहाँ पर बैलगाड़ी चलती थी तो लेखक को क्या याद आ गया कि जो है हमारे गांव में भी जो है दुल्हन बैलगाड़ियों से विदा होकर आया करती थी। उनके घरों में जो बैलगाड़ियाँ उनके गाँव में चलती थी उन्हें वो याद आ गया। तो धीरे धीरे क्या हुआ, पहले बैलगाड़ी में लकड़ी के पहिए लगते थे, फिर आरे वाले पहिए लगने लगे, अब क्या है हवाई जहाज के उतरे हुए पहिए इस्तेमाल होने लगे हैं। तो ये हमें लेखक ने बताया। तो यहाँ पर हमने ये पूरा चैप्टर आपको एक्सप्लेन किया कि मोहनजोदाड़ो में क्या क्या मिला, क्या क्या, या जितने कयास हैं कि किस तरीके से ये शहर पूरा का पूरा उजड़ गया, खत्म हो गया, ये कयास भी जो थे वो भी हमने आपको बताए। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, मोहनजोदाड़ो की बड़ी बस्ती के बारे में विस्तार से बताइए। जो बड़ी बस्ती की बात करी ना, उसको आपको यहाँ डिटेल एक्सप्लेन करना है।
लेखक बताता है कि बड़ी बस्ती के घर बहुत बड़े होते हैं। इस प्रकार इन घरों के आंगन भी बहुत खुले होते हैं। इन घरों की दीवारें ऊंची और मोटी होती थी, जिस आधार पर कहा जा सकता है कि मोटी दीवारों वाले घर दो मंजिला हुआ हो, होते होंगे। कुछ दीवारों में छेद भी मिले हैं जो यही संकेत देते हैं कि दूसरी मंजिल को उठाने के लिए शायद शहतीरों के लिए यह जगह छोड़ दी गई होगी। जो बोलते हैं दूसरी मंजिल उठाते हैं तो वो ऐसे करके लकड़ियों का इस्तेमाल होता है, तो उसके लिए दीवार में होल छोड़ने पड़ते हैं। तो उन होल से ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि शायद यहाँ पर दूसरी मंजिल रही होगी। सभी घर पक्की ईंटों के हैं। एक ही आकार की ईंटें इन घरों में लगाई गई हैं। तो जितनी भी ईंटें हैं वो सभी एक ही आकार की हैं। यहाँ पत्थर का प्रयोग ज्यादा नहीं हुआ है। कहीं-कहीं नालियों को अनगढ़ पत्थरों से ढक दिया गया है ताकि गंदगी ना फैले। इस प्रकार मोहनजोदाड़ो की बड़ी बस्ती निर्माण कला की दृष्टि से संपन्न एवं कुशल है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे जो नालियां निकली हैं वो माना कि एक सेम आकार के पत्थरों से नहीं ढकी है, लेकिन जैसे जैसे लेकिन ये दिखाया गया है कि वहां पे वो नालियां सभी पूर्ण रूप से ढकी हुई थी, क्योंकि वहां के लोग बहुत ही स्वच्छता पसंद थे। प्रश्न संख्या दो है, क्या प्राचीन काल में रंगाई का काम होता था? तो जाहिर सी बात है, हमने जैसे अभी पढ़ा कि वहां पर एक रंगरेज का कारखाना भी मिला है, तो इससे पता चलता है कि वहां पे रंगाई का काम होता था। तो क्या दिया है, प्राचीन काल में भी रंगाई का काम होता था, लोग बड़े चाव से यह काम किया करते थे। आज भी मोहनजोदाड़ो में एक रंगरेज का कारखाना मौजूद है। यहाँ जमीन में गोल गड्ढे उभरे हुए हैं, गोल गड्ढे मतलब गड्ढा करके गोल गोल गड्ढे बने हुए हैं। इसे अनुमान लगाया जाता है कि इसमें रंगाई के लिए बर्तन रखे जाते होंगे। पश्चिम में ठीक गढ़ी के पीछे यह कारखाना मिला है, अतः इस बात को बिना किसी शंका के कहा जा सकता है कि प्राचीन लोग रंगाई का काम किया करते थे। तो ये कारखाना मिला है, इससे पता चलता है कि यहाँ रंगाई का काम हुआ करता था, जिसको देखने पर्यटक आज भी बहुत ही चाव से जाया करते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, खुदाई के दौरान मोहनजोदाड़ो में क्या-क्या मिला? जब खुदाई हुई है तो वहां पे बहुत सारा सामान मिला था, तो आपको वो सारा ही सामान यहाँ पर लिखना है, क्या-क्या मिला, क्या चीजें थी, सभी कुछ। देखिए यहाँ पर हमने लिखा है क्या मिला है। मोहनजोदाड़ो में निकली वस्तुओं को पंजीकृत संख्या पचास हजार है, यानी कि जो सामान मिला है तो उसको पंजीकृत किया था, ये सामान मिला, ये नंबर टू, नंबर थ्री, तो ये लगभग फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड चीजें मिली हैं उस सभ्यता से। अहम चीजों तो आज कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में रखी हुई हैं। तो जितनी जो प्रीशियस चीजें थी वो कहाँ कहाँ रखी हैं? कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में।
मुट्ठी भर चीजें यहाँ के अजायब घर में रखी, बहुत ही कम चीजें वहां के अजायब घर यानी कि जहां सभ्यता मोहनजोदाड़ो है वहां एक अजायब घर बनाया, वहां पर रखी हुई हैं, जिनमें गेहूं, तांबे और कांसे के बर्तन हैं, मुहरे हैं, वाद्य यंत्र हैं, चाक पर बने बड़े बड़े मिट्टी के मटके हैं, चौपड़ की गोटियां हैं, दिए, नाप तौल के पत्थर, तांबे का शीशा, मिट्टी की बैलगाड़ी, दो पाटों वाली चक्की, मिट्टी के कंगन, मनकों वाले पत्थर के हार प्रमुख हैं। तो ये सब चीजें जो मोहनजोदाड़ो के अजायब घर में रखे हैं, ये वो सारी चीजें हैं। इस प्रकार खुदाई के दौरान बहुत सी वस्तुएं मिली जिनमें कुछ तो संग्रहालयों में चली गई और बाकी बची चोरी हो गई। यानी कि बहुत सी सारी चीज़ें थी जो संग्रहालयों में चले गई और कभी कोई खुदाई के दौरान भाई कभी चोर आए वो आए तो उन लोगों ने उन सारी चीज़ों को चुरा लिया। तो ये सारी चीज़ें हमको इस तरीके से मिली हैं। अब है प्रश्न संख्या चार, क्या दिया गया है? पर्यटक मोहनजोदाड़ो में क्या क्या देख सकते हैं, अतीत के दबे पांव के आधार पर वर्णन कीजिए। तो अगर वहां पे हम अगर घूमने जाएंगे तो हम क्या क्या चीज़ें हमको देखनी चाहिए, ये चीज़ आपको बतानी है पाठ के आधार पर। पाठ अगर हम पढ़ेंगे तो उसके आधार पर आपको बताना है। तो क्या है, पर्यटक मोहनजोदाड़ो में निम्नलिखित चीजें देख सकते हैं। पहला है बौद्ध स्तूप। मोहनजोदाड़ो में सबसे ऊंचे चबूतरे पर बड़ा बौद्ध स्तूप है। यह स्तूप मोहनजोदाड़ो के बिखरने के बाद बना था। 25 फुट ऊंचे चबूतरे पर बना है। इसमें भिक्षुओं के रहने के कमरे भी बने हुए हैं। दूसरा है स्नान घर। क्या दिया है? स्नान घर है। यहाँ पर 4 फुट लंबा तथा 25 फुट चौड़ा कुंड बना हुआ है। यह 7 फुट गहरा है। कुंड के उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियां उतरती हैं। उत्तर में 8 स्नान घर एक पंक्ति में हैं। इनमें एक तरफ 3 कक्ष दिए हुए हैं। तो जैसे स्नान घर के बारे में हमने पढ़ा था वो चीजें। तीसरी है अजायब घर, यानी कि यहाँ का म्यूजियम। यहाँ का अजायब घर छोटा ही है। यहाँ काला पड़ गया गेहूं, तांबे और कांसे के बर्तन, मुहरें, वाद्य वाद्य यंत्र हैं, चाक पर बने विशाल मृदंग, दिए, तांबे के आईने, दो पाटन वाली चक्की आदि रखें। तो अगर पर्यटक जाएं तो वहां पर ये सारी तीन चीजें देख सकते हैं, जिनमें बौद्ध स्तूप, स्नान घर और अजायब घर, ये सब चीजें दर्शनीय हैं वहां पर देखने के लिए। तो इस तरीके से ये पाठ हमने यहाँ पर खत्म किया। I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि हम इसका पहले भी डिटेल एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस को देख चुके हैं। तो अब जो हमने ये रिवीजन किया है ये हमको मिलेगा कहाँ पर, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पर। जब आप यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे one shot revision है, तो आप इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगी जहाँ पे one shot revision आपके लिए अवेलेबल है। तो आपको करना क्या है, आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। आपकी क्लास है ट्वेल्थ। जब आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो तुरंत ही आपके सामने क्लास ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट्स जिनमें फुल चैप्टर रिवीजन दिया गया है आपके सामने होंगे। तो जिस भी चैप्टर का एग्जाम है आप उसको सेलेक्ट कीजिए और सभी चैप्टर आपके सामने आ जाएंगे।
तो बस चैप्टर को सिलेक्ट करिए, आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अपने रिवीजन को अच्छे से करिए, अपने एग्जाम्स टेस्ट अच्छे से दीजिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.